हेलो दोस्तों welcome to our channel Ulta Ghari. तो गाइज आज हम सिखाएँगे कि विंडोज़ का जो इवेंट व्यूज होते हैं, इवेंट का जो लॉग होते हैं, वो ऑटोमेटिकली सेव हो जाते हैं हमारे कंप्यूटर में। तो आप लोग यहाँ पे रिसाइकल बिन में ढूँढने के बाद भी वो नहीं मिलेगा। तो वो कैसे ढूंढते हैं और उसे कैसे क्लियर किया जाता है वो आज हमको, हम आपको सिखाएँगे, ठीक है। तो देखिए ये रिसाइकल बिन में ओपन किया और यहाँ पे जो रिसाइकल फोल्डर है तो वो दिखाई दे रहा है। तो रिसाइकल बिन से डिलीट करने से वो आपका जो इवेंट है वो डिलीट नहीं होगा। तो ये तो डिलीट कर दिया। तो चलिए कैसे जाते वो मैं सबसे पहले आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले आप यहाँ से स्टार्टिंग से जाते जा सकते। तो यहाँ पे जो कंप्यूटर मेनू है विंडोज सेवन में अगर है आप, तो यहाँ पे कंप्यूटर के ऊपर राइट क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको मैनेज पे क्लिक करना होगा, ठीक है। और आप डायरेक्टली यहाँ पे डेस्कटॉप में आपका जो आइकन है वहाँ से जा सकते हैं। तो वहाँ पे जाके भी आपको मैनेज में क्लिक करना होगा। तो चलिए यहाँ पे मैनेज में क्लिक कर देते और मैनेज में क्लिक करने के बाद ऐसे एक विंडो खुल जाएगा कंप्यूटर मैनेजमेंट करके। और यहाँ पे आपका disk management, device manager, performance, local user and group, share folder, event viewer. देखिए पहले जो है ना सिस्टम टूल्स, उसके अंदर है इवेंट व्यूअर। तो हम लोग इसके, इसके मतलब लेफ्ट में जो ये सिंबल है इसमें क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आपको कस्टम व्यू दिखेगा, custom view, Windows logs, application and security, subscriptions. तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्लिक, क्लिक करेंगे ये कस्टम व्यूज में। तो एडमिनिस्ट्रेटिव इवेंट में क्लिक करेंगे, ठीक है। और आप विंडोज़ लॉग्स में भी क्लिक कर सकते हैं। तो विंडोज़ लॉग्स में क्लिक करने के बाद एप्लीकेशन, आपने जो एप्लीकेशन किए थे, मतलब कि इसमें जो प्रॉब्लम आए थे या फिर आपने कब चलाए, ये सब स्टोर हो जाते। तो इसे हम लोग क्लीन करेंगे। तो ये देखिए एरर आया है, ठीक है। तो इसका यहाँ पे ये सब डिटेल्स होता है, ठीक है, बहुत सारा डिटेल्स होता है यहाँ पे। ये आज का ही है क्योंकि सब मैं डिलीट कर दिए थे, तो ये आज का ही एरर है सब। तो गाइज यहाँ पे देखिए राइट साइड में आपको दिखाई दे रहा है क्लियर लॉग, ठीक है। तो यहाँ पे क्लियर लॉग पे क्लिक करेंगे हम लोग। तो ये देखिए क्लियर लॉग क्लिक कर दिया, शायद क्लिक नहीं हुआ है। और देखिए यहाँ पे जो क्लियर लॉग है तो यहाँ पे क्लिक कर दिया और यहाँ पे आया है you can save the contents of this log before cleaning it. तो हम लोग सेव नहीं करेंगे, ठीक है, यहाँ पे सिर्फ क्लियर करेंगे। तो चलिए ये क्लियर कर दिया। और यहाँ पे देखिए फिर से एप्लीकेशन जो है उसके बाद मतलब मैं एप्लीकेशन जो डाटा था लॉगिंग, तो वो मैं डिलीट कर दिया। लेकिन उसके बाद क्या है कि इसमें सिक्योरिटी ऑप्शन है, ठीक है।
तो सिक्योरिटी को अब डिलीट करना होगा। ठीक है तो चलिए ये सिक्योरिटी में क्लिक कर देते। तो यहाँ पे भी देखिए ये ऑडिट करके लिखा हुआ है तो इसमें डिटेल्स में जाने के बाद आपको डिटेल्स भी दिखाई देगा। तो देखिए थोड़ा सा यहाँ पे डिटेल्स आता है कि कौन सा प्रॉब्लम आया था, क्या हुआ था। तो ये सब हम लोग को डिलीट करना पड़ता है। देखिए जब लोग, जब हम लोग कंप्यूटर चलाते हैं और इसे देखते नहीं है तो ये ज़रूरत, इस एक ज़रूरत के काम होता है, ठीक है। लेकिन कोई कोई सोचता है कि इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। तो गाइस इसकी वजह से क्या होता है कि अपने विंडोज़ को फॉर्मेट किया, लेकिन एक दो महीने के बाद क्या होता है, वो विंडोज़ में आपका स्लो हो जाता है, चार जी बी आपका रैम है, ठीक है, तब भी आपका वो विंडोज़ स्लो हो जाता है, ठीक है। और देखिए वायरस नहीं है, मतलब एंटीवायरस आपका इंस्टॉल्ड है और अपडेटेड भी है, तब भी जब स्लो हो जाता है ना तो उसकी वजह ये है। तो इसे भी क्लियर कर देंगे, तो ये क्लियर। और उसके बाद यहाँ पे देखिए सेटअप, सेटअप जो है ना, तो इसमें हम लोग क्लिक करेंगे फिर से और थोड़ा सा वेट करेंगे, ठीक है। तो वेट करने के बाद कुछ अभी नहीं आ रहा है, तो आप यहाँ पे डायरेक्टली क्लीन क्लीन कर सकते हैं, मतलब क्लियर कर सकते हैं। और यहाँ पे फिर से उसके बाद है सिस्टम, सिस्टम में देखिए कुछ वार्निंग वगैरह है, इन्फॉर्मेशन वगैरह है। तो इसमें क्या होता है, इवेंट लॉग होता है, ये देखिए 104 लॉग क्लियर, 104 लॉग क्लियर, उसका भी एक लॉग यहाँ पे स्टोर हो जाता है जो कि सिस्टम में होता है। तो इसे भी हम लोग क्लीन करेंगे, ठीक है। मतलब कि ये पहले कर, मतलब कि अगर आपने कंप्यूटर चालू किया तो ये पहले कर सकते और कंप्यूटर बंद करने से पहले ये कर सकते हैं, तो आपका कंप्यूटर बहुत सस्त तंदुरुस्त रहेगा, ठीक है। मतलब वो बॉलीवुड का हीरो तो नहीं बनेगा पर चलेगा आपके लिए अच्छे से। तो गाइस ये तो हो गया पहला बात जो मैं बोल रहा था कि इवेंट लॉग को कैसे डिलीट किया जाता है। तो उसके साथ आपको फ्री में और एक बात सिखा रहा हूँ, जो कि पहले देखिए यहाँ पे आप स्टार्ट मेन्यू में जाके क्लिक करके भी ढूंढ सकते हैं, और यहाँ पे कीबोर्ड में देखिए कीबोर्ड में क्या दबाना होता है, ओ माय गॉड, कीबोर्ड में विंडोज एंड are एक साथ प्रेस करना होता है तो विंडोज का रन मेनू ओपन हो जाता है। तो गाइज मैं आपको दिखाता हूँ कि रन मेनू में क्या दिक्कत होता है और क्या आपको करना पड़ता है। तो देखिए यहाँ पे रिसेंट करके लिखा आया है क्योंकि मैं रिसेंट टाइप किए थे। तो सबसे पहले यहाँ पे टाइप करेंगे परसेंटेज वो, और उसके बाद टाइप करना होता है टेम्प, टी ई एम पी, उसके बाद फिर से परसेंटेज, उसके बाद एंटर दबाना होता है। तो दबाने के बाद यहाँ पे आपको टेम्पोररी फाइल जो होता है वो भी आपको प्रॉब्लम कर देता है। तो इसे भी आपको शिफ्ट प्रेस करके, मतलब ऑल्ट कंट्रोल डिलीट, मतलब पूरा का पूरा डिलीट हो जाएगा, शिफ्ट प्रेस के डिलीट करेंगे, लेकिन उसके पहले, उससे भी पहले मतलब शिफ्ट दबा के डेल दबाने से ये डिलीट नहीं होगा क्योंकि इसमें सिलेक्ट करना होगा। तो कंट्रोल ए दबा के टोटल को सिलेक्ट करेंगे और फिर उसके बाद शिफ्ट दबा के डेल को प्रेस करेंगे। तो यहाँ पे डिलीट बोल रहा है तो डिलीट करेंगे, लेकिन कुछ फाइल अभी डिलीट नहीं होगा। देखिए जैसे कि ये फाइल, क्योंकि ये फाइल डिलीट नहीं होता है, तो इसकी वजह मैं बाद में जाना बताऊंगा आप लोगों को।
तो चलिए रिसेंट फ़ाइल में जाते हैं। रिसेंट फ़ाइल कैसे जाते हैं देखिए एक बार, विंडोज़ आर दबाएँगे तो यहाँ पे फिर से आ जाते हैं ये रान मेनू, और रान मेनू में आपको लिखना होता है R E C E N T. तो उसके बाद ये रिसेंट ओपन हो जाता है और यहाँ पे एंटर दबाना होता है। तो रिसेंट फ़ाइल सीक्वेंस जब आपने कोई वीडियो देखा या फिर आपने कुछ किया तो इसमें मेमोरी थोड़ा सा लगता है, तो ये भी आप डिलीट कर सकते हैं। तो दोबारा ऐसे कंट्रोल ए दबा के सिलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद शिफ्ट प्रेस करके डेल दबा के इसे डिलीट कर देंगे, तो ये ऑल क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो ये तो क्लियर हो गया। और एक बात आप फिर से रिसाइकल बिन को एम्प्टी कर सकते हैं, पर यहाँ पे कुछ अभी तक नहीं आया है। ठीक है, और दूसरी बात, ये वीडियो अभी ख़त्म हुआ है।
Cookies, cookies, cookies.
तो गाइज़ ये वीडियो अभी ख़त्म हुआ है और दूसरी वीडियो में दूसरा tutorial बताऊंगा आप लोगों को computer को कैसे अच्छे से आप रख सकते हैं और कैसे हैकिंग से बचा सकते हैं। इसे इसे सब रिलेटेड के बाद मतलब बहुत सारा जो सवाल आप, आप लोगों के मन में उठता है, तो ये सवाल का जवाब अगले वीडियो में मिलेगा। और आप लोग जरूर इस वीडियो के नीचे कमेंट्स करते रहिएगा, क्योंकि मैं क्रिएटिव हार्डवेयर साइंटिस्ट का ब्लॉगर हूँ और मैं यहाँ पे Ulta Ghari में हूँ अभी, और Ulta Ghari में आप लोग देखेंगे जिस जितना दिन तक ये Ulta Ghari चलेगा उतने दिन तक मैं रहूँगा साथ में, क्योंकि ये मेरा दीदी का चैनल है। और गाइस ज़रूर मेरे दीदी को सपोर्ट कीजिए, क्योंकि उनको बहुत आगे जाना है। और आप लोगों को अगर सीखना है उन, उनके पास से सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, तो आप लोग जरूर आइए इस चैनल पे और जुड़ जाइए मेरे दीदी के साथ, और वो खुद आप लोगों को सिखाएंगे सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के बारे में। बहुत सारा सवाल होता है, कैसे सॉफ्टवेयर बना, बनाया जाते हैं और सॉफ्टवेयर को कैसे डेवलप किया जाता है, सॉफ्टवेयर कैसे होते हैं, सॉफ्टवेयर क्या है, मतलब सॉफ्टवेयर को मतलब किसको सॉफ्टवेयर असल में कहते हैं, ये सब सवाल का जवाब आपको मिलेगा इस चैनल में। तो guys thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।